Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ALP के CBT 1 के बारे में। देखो, आपको बताया इस बार नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत कम है और कंपटीशन लेवल नो डाउट सभी जोन में अच्छा खासा आपका देखने को मिलेगा। हालांकि नंबर ऑफ एप्लीकेशन को लेकर अभी कोई एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है, कोई ऑफिशियल डाटा नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी कंपटीशन अच्छा खासा रहेगा। तो इस वीडियो में बेसिकली दो तीन पॉइंट पर हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो कि CBT 1 में आपको कितना टारगेट बनाना पड़ेगा, क्योंकि देखो CBT 1 से 15 गुना स्टूडेंट को CBT 2 में भेजा जाएगा। तो उन 15 गुना स्टूडेंट में अगर आपको आना है तो कितने मार्क्स आपको सब्जेक्टिव यानी कि पर सब्जेक्ट में लाने होंगे ताकि आप लोग CBT 1 qualify कर पाएं, इसको हम डिस्कशन करेंगे। दूसरा, यहाँ पर जो है 20 लाख या 30 लाख फॉर्म देखकर स्टूडेंट बहुत डरे हुए हैं, तो इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको थोड़ा सा अपडेट दूंगा और आपको बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है, क्योंकि नंबर ऑफ एप्लीकेशन का कोई भी एग्जैक्ट डाटा अभी नहीं आया है और कुछ यहाँ पर मेरे पास रजिस्ट्रेशन फॉर्म आए हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगा। उसके अलावा कुछ सेफ जोन के बारे में बात करेंगे। वैसे तो कोई भी जोन सेफ नहीं है जैसे कंपटीशन लेवल वैकेंसीज के हिसाब से देखा जाए, लेकिन फिर भी कुछ जोन ऐसे हैं जहां पर आप लोग थोड़ा सा रिलैक्स फील कर सकते हैं अगर उसमें आप लोगों ने अप्लाई किया है। तो इन सारे टॉपिक्स पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। बिना स्किप के वीडियो को एंड तक जरूर देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए, अगर आप रेलवे के किसी भी Exam की तैयारी कर रहे हैं तो रीजनिंग, मैथमेटिक्स और जीके जीएस के लिए तीन बुक आपके लिए बेस्ट रहने वाली है। मैथमेटिक्स के चैप्टर वाइज, टाइप वाइज 10,000 से ज़्यादा क्वेश्चन, रीजनिंग के चैप्टर वाइज, टाइप वाइज 8,700 से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और यहाँ पर सामान्य अध्ययन के लिए 27,000 से ज़्यादा फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। इन तीनों बुक की मदद से आप ALP, RPF, constable, JE, group D, NTPC सभी Exam की तैयारी कर सकते हैं। इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, या फिर आप नज़दीकी बुक स्टोर से भी इनको परचेज कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं नंबर ऑफ एप्लीकेशन को लेकर। देखो, नंबर ऑफ एप्लीकेशन को लेकर मैंने 2 से 3 वीडियो बनाए हैं और यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस आपको देखने को मिल रहे हैं। किसी में 20 लाख, 23 लाख, 25 लाख फॉर्म आपको बताए जा रहे हैं। मैंने 3 वीडियो बनाए, मैंने तीनों वीडियो में एक चीज़ आपको बोली थी कि ये सिर्फ एक आइडिया है स्टूडेंट्स के रिव्यू के आधार पर, अभी भी कोई एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर आप इस बात को लेकर डर रहे हैं कि 20 से 30 लाख फॉर्म भरे जाएंगे, मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, मैं एक एवरेज स्टूडेंट हूँ, मेरे पास लगातार ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं कि सर मैं एवरेज स्टूडेंट हूँ, मेरे मॉक टेस्ट में 50 से 60 नंबर आते हैं, तो मैं कैसे क्वालिफाई करूंगा। देखो, अभी आपको डिमोटिवेट होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब तक नंबर ऑफ एप्लीकेशन का एग्जैक्ट डाटा नहीं आता है, जब फॉर्म की क्लोजिंग डेट खत्म हो जाएगी उसके बाद एग्जैक्ट डाटा मिलेगा आरटीआई के माध्यम से या रेलवे की तरफ से अगर डाटा मिलता है उसके बाद ही आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अभी सिर्फ क्या है कि प्रेडिक्शंस लगाए जा रहे हैं या फिर थोड़ी बहुत जो इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट दे रहे हैं उसके आधार पर ही आपको बताया जा रहा है। तो अभी बिल्कुल ये मान के मत चलो कि 20 लाख ही फॉर्म भरे जाएंगे, हो सकता है इससे कम भरे जाएं या हो सकता है इसके आसपास ही फॉर्म भरे जाएं। तो इस बात को लेकर आप लोग डिमोटिवेट ना हो। अब देखो, यहाँ पर इसका मैं आपको सबूत भी दिखा देता हूँ। मेरे पास एक स्टूडेंट ने, इन्होंने अहमदाबाद से कल फॉर्म भरा है 11 फरवरी को, और इन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर भेजा, आप देख सकते हैं। तो इसके अनुसार अगर देखा जाए 29,725 फॉर्म अभी तक यहाँ पर अहमदाबाद में भरे गए हैं, जबकि अहमदाबाद में कुछ स्टूडेंट के द्वारा बताया जा रहा है कि 2 लाख को क्रॉस कर चुका है ये डाटा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि ऑफिशियल डाटा आने का आपको वेट करना चाहिए, उसके बाद ही आपको कोई भी धारणा बनानी चाहिए। ऐसे यहाँ पर भुवनेश्वर का एक स्टूडेंट ने भेजा है ECOR का, और इन्होंने भी कल ही Form भरा है। अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो लास्ट के सात डिजिट के अनुसार सैंतीस हजार तीन सौ चौहत्तर Form अभी तक भरे गए हैं, जबकि कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि यहाँ पर दो लाख नब्बे हजार के राउंड Form भरे जा चुके हैं। इसलिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि नंबर ऑफ एप्लीकेशन को लेकर अभी ज़्यादा आप लोग जो है अपना माइंडसेट मत बनाओ, ऐसा मत सोचो कि आपके जोन में इतना कॉम्पिटिशन है, क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि मैंने बिलासपुर से भर दिया, मैं बहुत पछता रहा हूँ। तो देखो, वैसे तो सभी जोन में कंपटीशन अच्छा खासा ही रहेगा। मैंने कल वाले वीडियो में आपको यहाँ पर कट ऑफ भी दिखाया था, फाइनल कट ऑफ। आप देखोगे ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो किसी भी जोन से आप अप्लाई करो, पढ़ने वाले स्टूडेंट सभी जोन में रहते हैं और कट ऑफ वही इंक्रीज करते हैं। नंबर ऑफ एप्लीकेशन से कोई खास फर्क नहीं पड़ता है, चाहे दस लाख Form एक जोन में भरे जाएँ, लेकिन वहां पर जो टॉपर्स होते हैं उन्हीं से मेरिट बनती है। तो ये बात आपको समझनी होगी। अब इन सारी बातों को देखते हुए यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं कि सीबीटी वन में कितने नंबर का टारगेट हमें बनाना चाहिए, कितने नंबर लाने पर हमारा सिलेक्शन हो सकता है। तो जैसा कि यहाँ पर सीबीटी वन का सिलेबस आपको पता है कि मैथमेटिक्स के बीस क्वेश्चन आने हैं, रीजनिंग के पच्चीस हैं, साइंस के बीस क्वेश्चन हैं और जीके और करंट अफेयर के दस क्वेश्चन आपके देखने को मिलेंगे। पिछहत्तर क्वेश्चन का सीबीटी वन रहता है, साठ मिनट यानी कि एक घंटे का समय मिलता है और वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग रहती है। साथ ही आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि सीबीटी वन से पंद्रह गुना स्टूडेंट को लिया जाएगा सीबीटी टू के लिए, यानी कि पिचासी हजार चार सौ चालीस कैंडिडेट यहाँ पर सीबीटी वन को क्वालिफाई करेंगे। तो देखो, आपको पिचासी हजार चार सौ चालीस स्टूडेंट में अगर आना है तो यहाँ पर आपको कितना कितना टारगेट बना के चलना पड़ेगा। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, देखो मैथमेटिक्स में जो है आपको कम से कम बीस में से सोलह या सत्रह नंबर लाने ही होंगे। ये बिल्कुल मत सोचना कि बारह चौदह नंबर पे आप मैथमेटिक्स को कवर करेंगे और आप मेरिट में आ जाएंगे, क्योंकि आप लोगों ने देखा पिचासी हजार स्टूडेंट में अगर आपको आना है तो कम से कम सोलह या सत्रह नंबर मैथमेटिक्स का टारगेट बना के चलो। वहीं अगर रीजनिंग की बात करें तो पच्चीस में से बाईस या तेईस नंबर का टारगेट आपको बनाना पड़ेगा, क्योंकि रीजनिंग क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट की रीजनिंग बहुत अच्छी होती है और रीजनिंग में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन कर लेते हैं, तो कम से कम बाईस से तेईस का टारगेट आप रीजनिंग में बना के चलो। साइंस की अगर मैं बात करूं तो साइंस यहां पर जो है एक मेन रोल प्ले करेगा, क्योंकि बीस नंबर की साइंस आएगी सीबीटी वन में और ग्रुप डी में आप लोगों ने साइंस का लेवल देखा है और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो साइंस बैकग्राउंड से नहीं है या फिर इनका साइंस वीक है। तो साइंस पर अगर आप ज़्यादा फोकस करते हैं और सोलह से सत्रह नंबर अगर आप साइंस में निकाल लेते हैं तो डेफिनेटली आपके सीबीटी वन में सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। उसके बाद देखो जीके और करंट अफेयर के लिए मैं आपको बता दूं, जीके और करंट अफेयर को आपको थोड़ा स्मार्टली स्टडी करना पड़ेगा। यहां पर जीके के लिए हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी को डिटेल में बिल्कुल मत पढ़ना, क्योंकि ना तो ये सब्जेक्ट आपका सीबीटी टू में आएगा, ये सिर्फ सीबीटी वन में आपको काम देगा और यहां पर भी करंट अफेयर साथ में इंक्लूडेड है। तो मेरा कहना है कि जीके को छोड़कर आप करंट अफेयर पर भी अगर फोकस करोगे और छह से सात नंबर अगर आप यहां से निकाल लोगे तो आपके लिए बहुत है। अब देखो यहां पर कम से कम मैं आपको बता रहा हूं, ये मार्क्स विदाउट नॉर्मलाइज वाले हैं, यानी कि आपके रॉ मार्क्स हैं। साठ से चौसठ के बीच का टारगेट आपको बना के चलना पड़ेगा, कम से कम साठ और ज्यादा से ज्यादा आप चौसठ नंबर तक का टारगेट बनाओ, तब जाकर आप सीबीटी वन को क्वालिफाई कर पाओगे। क्यों? क्योंकि देखो यहां पर आपका नॉर्मलाइजेशन भी होना है, नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कुछ मार्क्स बढ़ेंगे भी, कुछ के घटेंगे भी, तो कम से कम इतना टारगेट आप चाहे किसी भी कैटेगरी में हो बना के आपको चलना ही पड़ेगा, तब आप लोग मान सकते हैं कि आप लोग जो है इन पिचासी हजार चार सौ।
कैंडिडेट में सेलेक्ट हो सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, अब यहाँ पर कुछ स्ट्रेटेजी भी आपको फॉलो करनी है। जैसे सबसे पहले तो आपको सेलेक्टेड टॉपिक पर ही फोकस करना है, पूरा डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। मैथमेटिक्स के भी कुछ सेलेक्टेड टॉपिक होते हैं, साइंस के भी होते हैं, जो आगे वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा। सेलेक्टेड टॉपिक को अच्छे से पढ़ लेना, क्वालिटी से पढ़ लेना, तो वहीं से आपका काम बन जाएगा। प्रीवियस ईयर को जो एनालाइज नहीं करेगा वो यहाँ पर 60 से 64 नंबर लाने की बिल्कुल भी ना सोचे, क्योंकि प्रीवियस ईयर के आधार पर ही आपको पता लगेगा कि ALP का लेवल क्या रहता है। इसके रिगार्डिंग भी सेपरेट वीडियो बनाऊंगा फ्यूचर में। उसके अलावा यहाँ पर आप लोग टॉपिक्स को तो पढ़ लेंगे, प्रीवियस ईयर को एनालाइज भी कर लेंगे, लेकिन जो सबसे ज्यादा मॉक टेस्ट और प्रैक्टिस सेट लगाएगा उसी को बेनिफिट मिलेगा। उसके अलावा राइट कंटेंट सिलेक्शन, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम इस बार होने वाली है अगर आप लोग राइट कंटेंट को सिलेक्ट नहीं कर पाते। अब देखो, यूट्यूब पर आपको हजारों चैनल्स, हजारों कोर्सेज, हजारों वीडियोस मिलेंगे और बहुत सारे वीडियोस तो ऐसे हैं जो बिल्कुल वेस्टेज ऑफ टाइम है, लेकिन उनके सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर एक राइट कंटेंट सिलेक्शन भी मेन रोल प्ले करेगा। तो आपको कंटेंट को बहुत ध्यान से सेलेक्ट करना है। साथ ही आपको सिर्फ यूट्यूब के भरोसे नहीं रहना है। ग्रुप डी में बहुत सारे स्टूडेंट केवल इस कारण से फेल हुए थे क्योंकि वो यूट्यूब के भरोसे पढ़ाई कर रहे थे। तो यूट्यूब के साथ साथ आपको बुक्स का यूज ज़्यादा से ज़्यादा करना है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आप बुक से करेंगे आपको यहाँ पर फायदा मिलेगा। तो ये कुछ पॉइंट्स थे, मैंने आपको बता दिए हैं। उसके अलावा अगर बात करें सेफेस्ट जोन की, तो अभी तक मेरे अकॉर्डिंग, वैसे मैं आपको फिर से बता दूं अभी एग्जैक्ट डाटा नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी ये 10 जोन आपके लगभग सेफ सी कैटेगरी में है। यहाँ पर इतने ज़्यादा Form नहीं भरे गए हैं। जम्मू, मुजफ्फरपुर, गोरखपुर, गुवाहाटी, सिलीगुड़ी, तिरुवनंतपुरम, चेन्नई, रांची, मालदा, अजमेर। अजमेर भी थोड़ा सा अभी तक सेफेस्ट जोन में माना जा रहा है, ज़्यादा Form यहाँ से नहीं भरे गए हैं। बाकी जब करेक्ट डाटा आएगा उसके बाद ही एग्जैक्ट एनालिसिस हम लोग कर पाएंगे। आप इन टॉपिक्स के बारे में क्या राय रखते हैं कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।